सभी दोस्तों को एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों लेकर आया हूँ बिना प्याज के बहुत ही शानदार रेसिपी। इस रेसिपी को दोस्तों हम बनाने वाले हैं आलू और पोहे से, जो कि बहुत ही बढ़िया, शानदार और चटपटा सा स्वाद आने वाला है इस नाश्ते में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इस नाश्ता को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बड़ा सा आलू ले लिया हूँ और इसके बाद दोस्तों एक कप पोहा ले लिया हूँ। तो पोहा मैं यहाँ पर मोटा वाला पोहा ले लिया हूँ दोस्तों। तो पोहे को दोस्तों हम जो भी इसके धान होंगे और कंकड़ होंगे उसको अच्छी तरह से हम चुन लेंगे और फिर उसके बाद दोस्तों पोहे को हम दो बार पानी से अच्छे से धोकर रख लेंगे। और इसके बाद दोस्तों आलू को भी दोस्तों हम इसका छिलका उतार करके एकदम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो ये हम दोस्तों पहले प्रोसेस कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों इस नाश्ते को हम बनाएंगे। इस नाश्ता को बनाने के लिए मैं यहाँ पर लोहे की कढ़ाई ले लिया हूँ। लोहे की कढ़ाई से दोस्तों बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है इस नाश्ते में। तो इसके बाद दोस्तों एक चम्मच मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ऐड किया हूँ और इसी के साथ दोस्तों मैं यहाँ पर एक चम्मच मैं मूंगफली के दाने ऐड किया हूँ और उसको चम्मच से दोस्तों हम अच्छी तरह से दोस्तों रोस्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों कटा हुआ दोस्तों हम आलू ऐड कर देंगे और इसके बाद दोस्तों हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आलू को भी दोस्तों हम पका लेंगे। तो ये दोस्तों प्रोसेस करने में लगभग दो मिनट का वक्त लगेगा। और इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर चार हरी मिर्च ऐड किया हूँ और इसी के साथ दोस्तों मैं यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करूँगा और इसी के साथ दोस्तों मैं एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पर सौंफ ऐड, ऐड करूँगा और आधा चम्मच जीरा ऐड कर दूँगा। इसी के साथ दोस्तों मैं यहाँ पर आधा चम्मच मैं यहाँ पर राई ऐड करूँगा, काली वाली राई के दाने ऐड करूँगा और सभी चीज़ों को दोस्तों मिक्स कर देंगे। तो दो मिनट तक दोस्तों फिर से हमें इस तरीके से चलाना है ताकि सौंफ है, जीरा है वो अच्छी तरह से पक जाए। फिर इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ कड़ी पत्ता। तो ढेर सारा दोस्तों कड़ी पत्ता ऐड कर दीजिए और इसको बाद में दोस्तों मिक्स कर लेना है। तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों कड़ी पत्ता की जो खुशबू है ना बहुत ही बढ़िया आएगी। और इसी के साथ दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा धुला हुआ पोहा, जो हम पानी में इसको भिगोकर रखे थे, मतलब अच्छे से धो लिए थे, उसको ऐड करेंगे पोहा को। और पोहा को दोस्तों ऐड करने के बाद अब बारी है इसमें ऐड करने की हरा धनिया।
हरा धनिया ऐड करने के बाद दोस्तों अब हमें इसमें ऐड करना है स्वाद अनुसार नमक। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच नमक ऐड किया हूँ और इसको अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर बना रहा हूँ बिना प्याज का आलू पोहा बना रहा हूँ। जैसे आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया और सरल तरीके से मैं दोस्तों ये ये रेसिपी बता रहा हूँ ताकि आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं बिना प्याज के आलू पोहा। इसके बाद दोस्तों इस पोहे को मैं चटपटा स्वाद देने के लिए मैं यहाँ पर नींबू का रस निचोड़ दिया हूँ और इसके बाद दोस्तों मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें एक मिनट तक इसको इस तरीके से मिक्स कर देना है ताकि जो भी नींबू का रस हम ऐड किए हैं वो सभी जगह आ जाए, खट्टा सा फ्लेवर आ जाए। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा तैयार हो गया है बिना प्याज का आलू पोहा। तो ये सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में दोस्तों बनकर रेडी हो गया है। तो ज़रूर आप इसको एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।